नमस्कार दोस्तो सारनपुर जी है सब में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं आज आप सब के सामने लेकर आया हूँ मद्यकालिंग भारत की जो हमारी वीडियो की सीरीच चल रही है उसमें हमारी next class ठीक है इससे पहले हमने पढ़ा था बलबन और उसके उत्रा दिका हमारी के बारे में उसको complete करने के बाद आपके आद होगा हमारा मामलुक वंस खतम हो गया था और मैंने बोलाता है कि अब अगली वीडियो हमारी खिलजी वंस को लेके होगी तो आज का जो हमारा टोपीक है खिलजी वंस ठीक है तो पहले हम खिलजी वंस का आज basic introduction ले ले ल खिलजी ने के उमर्स जो उसका बलवन के जो उत्रादिकारी बात की थी उसमें जो लाश्ट वाजा तो उसकी हत्या करके खुदराजा बनाता 1290 में तो यही खिलजी वंस की स्थापना करता है और यह 1290 से 1320 तक लगवग 30 वर्सों तक इनका सासन नहता है कितने वर्सों तक 30 वर्स तक ठीक है लगवग 30 वर्स तक सासन रहता है तो हम basic introduction से इसकी starting करते हैं कैसे कैसे खिलजी वंस आगे बढ़ता है ठीक है पहले हम देखते हैं इसका संस्थापक कून था ठीक है खिलजी वंस का संस्थापक कौन था ठीक है यह जो खिलजी वंस है इसका संस्थापक था जो हमारा उधर की side जो पहला ही राजा लिखा है न एकक करके पढ़ें इनको जलालुदीन खिलजी जो S का पहला संस्थाफक था ठीक है जलाल उद्दीन खिलजी इसका संस्थाफक था किसका खिलजी वर्व का इतना के लिए है अब देखते हैं ये खिलजी है क्या एक इतिहास का रहे है ठीक है पहले खिलजी के बारे में थोड़ा सा basic introduction ले लिते हैं एक इतिहास का रहे है जिसके बारे में पहले भी चर्चा कर चुके है आरपी त्रीपार्ठी ठीक है इसने खिलजीों के बारे में कथन कहा था कि दिल्ली सल्तनत में मामलुक वर्वक्स को हटा आगरके एक खिलजी बंस का आने को इसने खिलजी करांती की संग्या दी थी किसकी संग्या दी थी खिलजी करांती की यानि कि इसका मानना था कि एक खिलजी करांती हुई है अब क्यों कहा था खिलजी करांती इसके लिए आमें थोड़ा सा एक background में जाना पड़ेगा मैंने आपको ए इससे पहले Butler इंपर किसका राजता है मामलूग वंज का जिसे गुलाम वंज भी करते हैं मामलूग वंज मामलूगं बंने अगर हम में कुत्व दिए वग को छोड़ दें वो याय जाती से थे बाग के सभी लग्डट खिल्जी वन्स का अब सासन आया है खिल्जी वन्स का ठीक है अब देखो यह खिल्जी वन्स क्या होते हैं यह जो खिल्जी वन्स है खिल्जी ही इनकी जाती है अपनी जाती पर इनका वन्स है ठीक है खिल्जी जो इनकी जो जाती है ना कि हां खिल्जी यह उतने है निम्नवर ठीक है जैसे उच वर्ग है ना ये निम्न वर्ग था ठीक है ये था निम्न वर्ग ये जो निम्न जाती के थे ठीक है ये चीज के लिए रोगई एक उच जाती से है तो दूसरा ये है ये उच जाती से थे मामलोक बंस और ये जो खिलजी बंस है ये निम्न जाती से थे इतना के लिए रोगया तो इतियास करण आरपीतिरी पाठी ने इसी चीज को मुद्दा ब सांति को काया था कि अब लोवर कार्ष के लोग भी सासक बन रहे हैं ठीक है अब इस खिलजी वंस में लगबक 30 वर्सों तक टोटल पांच राजाओं ने राज किया था आपको पता होगा मैंने जब आपका मामलुक वंस पढ़ाया था उसके भी मैंने पहले सारे के सारे राज कैसे करनी है कैसे हमें एक एक स्रीज में एक राजा के बाद दूसरे राजा को पढ़ना है और हमने आपको पता होगा हमने एक भी राजा को बीज में स्किप नहीं किया था भले उसका छोटा सासन क्यों ना रहा हो तो ऐसी मैंने इसमें बताया है कितने सासक इसमें 30 वर्सो पढ़ेंगे पुरे 5-5 तक ठीक है पहला सा सकता जलालुदीन खिल जी इसका टाइम रहा था 1290 से 690 में देखो 90 में स्थापनोगी है जिसने वही है जिसने उसका लाश उत्रादिकारी को अंता कैको बाबाद को नदी में फेक दिया था दियाने मैंने बताया था उसके बाद जो इसका लड़का कैयूमर स्थाल पोएस्त उसका सास अगवन है और कुछ महिनों बाद उसको भी खतम करें खुद दिल्ली वंसका इसके म्रत्यों के बाद आता है अलाओदिन खिलजी अभी मैं सिर्फ यहां पर नाम मता रहो जादे डिटेल्स नहीं डिटेल्स जब हम जलालोदीन खिलजी वह पड़ेंगे इसको पड़ेंगा लाओदीन खिलजीवा तो उसकी पूरी डिटेल पड़ेंगे अभी सिर्फ एक introduction है ठीक है तो जला अलावदीन खिल जी आया इसका टाइम था बारासो नब्दै से सोरी बारासो च्यानवे से तेरासो सोला यह लगब लगब बीस मर्स तक रहा था और सबसे मैंत पूर्ण भी पूरे खिल जी वंस में सासत अलावदीन खिल जी रहा थीक है फिर इसके बा यह लगब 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 चारवरस रहा फिर अंतिम्त है खुसरो सा ठीक है यह खुसरो सा रहा था तेरासो बीस मतले यह भी कुछ मैंनों तक रहा था इसको अटा के फिर तुगलकवंस के स्थापना हो जाती है तो हमें इन पांच के पांच के बारे में पढ़ना है जिसमे सारा गा सारे चिज्जे पढ़ चुके हैं अब आज हमारा जो रोएगा बेसिक इंट्रोडक्शन पलस जलालुदीर खिलजी तो एक एक करते हैं आपको बताई दिया खिलजी क्या है यहां तक हुआ कि दियर अब हम थोड़ा सा देखते हैं जो यह खिलजी है यह जो खिलज पर तो इसको भी थोड़ा सा देख लेकते हैं कि यह खिलजी है कोण है तो हमारा है टोपिक खिलजी ऐसे में लगा देता हूं यह जिससे खिल रोजाएगी खिलजी कोण है कि लिए तो देखो मैं आपको चीज बता हूँ अफगानिस्तान देश है इसके बारे में हम बात कर च यह इस फ़गानिस्तान देश मेने जैसे हमारा देश है भारत ठीक है इस अफगानिस्तान देश में एक नदी इसका नाम है हेलमंद नदी फेलमंद नदी अब आपको पता है नदी स्पाइब रहते हैं तू सपोज करो यह एरिया यहां पर लोगों की अबद्दी ए ठीक है स्कूबते नदी गाटी-छेतर आपने बुगोर पर पड़ा होगा नदी गाटी-छेतर ठीक है जहां तक मदी कर असपास का एरिया जोसता है नदी-गाटी-छेतर घील्मन नदी इस नदी का जो घाटी छेतर है हेलमन नदी घाटी छेतर इसको ही क्या बोला जाकता है अफगानिस्तान में खिल जी इस एरिया को जहां को ये बैठती है खिल जी इस घाटी छेतर को भी साथ के साथ यहां पे रहने वाले लोगों को भी साथ के साथ कहां पर इस नदी गाटी छेत में रहने वाले लोगों कि देल्मन्द यह है के लेहने वाले कि लिए लिए देखो एक इस नदी गाटी चेतर का नाम भी क्या है खिलजी और यहां पर जो रोल में खिलजी बोल दिया रखता है ठीक है जैसे बिहार में रहने वालों को क्या बोल दिया गुजराती ठीक है कश्मीर में रहने वालों को कश्मीरी उत्राखंड में रहने वालों को उत्राखंडी ठीक है ऐसे क्या बोल तो आएगा कोस्टन की खिल्जी कों थे तो खिल्जी जो इक स्फ़ आइए अफगानिस्तान में रहेंने वाले लोगों, तो यह आई है और ये निम्न वर्ग के थे ठीक है यह वही से आहे वेते हैं उल इनक्ता अंप अफ़गानिस्तान से अफ़गानिस्तान देश और अफ़गानिस्तान देश में भी क्या खिलजी करांती तो अब देख लेते थोड़ा खिलजी करांती ठीक है खिलजी करानتी, किसने का ये खिलजी करानती है? rpr temporary 13 थोड़ा इस खिलजी करानती क्योंकि यहीए से basic concept आपका Democrat meglio escolet 간енной खिलजी करानती के basic concept हम今天 टोड़े हो देखे लेखते हैं मेंतalter 출ajaison क्या है एक क्या है ये खिलजी करानती basic introduction देवीं आ था खिर्जी क्रांते का अर्थ है ज्यातिय वै नसल नसल जानते हो भी बता जितनाओ क्या अधारित आधारित अधारित सासन की समापति सासन की समापति पहला तो बेसिक जिसको यह मैं आपको बता भी चुका हूं कि क्यार्थ है कि जाती जाती है में नसल आदारी सासन की समाप्ति जाती तो आपको पता है जाती के वेश पर यह नसल का मतलब भी जाती से संब्दनी मानना जाता है जैसे हम कह रहते हैं न कि यह तो उस नसल का कुटता है यह उस नसल की गाये है उस नसल की बहांस है ठीक है वही बतायत है कि जो मामलुक लोग थे उच्छ कुल के थे अपर कास्ट अपर कास्ट की जगह सासन लोवर कास्ट पर आ गया मतलब जो सासन है नो कास्ट बेस नहीं रहा जैसे हमारे यहां ले लेगर भारत के हिसाब से कि जैसे राजपूत राजा बनते थे सपोर्च कर लो कि बन जाता है वह भी सी एस्ट किसी से भी तो हम यह कहेंगे कि भाई यह क्रांति आई एक कि जैसे वह अब जाती आधारित राजा नीरे मतलब सिर्फ राज पूति राजा नीया कोई बीराज़ा बन सकता है तो यहां पर पहली बार ऐसा हुआ कि जाती नसलिया अधारित सासन अपर कास्ट को अटाकर के लोवर कास्ट का सासनला देशिक खिल जी करांतिकर यह था इसके अलावा कि पीद इसके अलावा कि अजली को आप मैं तीन आधार और बताओंगा इसके इसके लावा तीन आधार मेरे मैं एक एक करके बताता हूँ पहले तीन अधार हो रहे है खाली यह इनके काश्ट की वज़े से इसको खिलजी करांतिक आ गया है इसके लवा तीन अधार हो रहे है पहला अधार यह है कि भई काश्ट के तमने बात कर ली थी कि काश्ट की वज़े से है तो इसका पहला आदार बनता है धरम का राजनीती से एलगा हो धरम का राजनीती से एलगा हो यानि कि अब धरम को सिर्फ धरम तक ही रखा गया है कि वह सिर्फ आप धार्मिक कारी अगर ये राजनीती से अट जाएए ये काम तो आपको थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा बैक्ग्राउंड में जाओ, जब हमने सबसे पहली किलास में पढ़ा था, पुरे इतियास की जो मैंने पढ़ाई थी, कि किस परकार से जो खलीफा थे, खलीफा ने राजनीती करण करना च्टार्ट कर दिया था, कि एरिया को जीतो इसलाम धरम को फैला तो यहां से धरम का राजनीती से अलगा होता है, हलाकि इस टार्ट तो भलबन नहीं कर दिया था, पर अलाओ दिन खिल जी एक सासक आएगा इसी में आगे, उसने बिल्कुल किलिए ली ही धरम को राजनीती से अलग कर दिया था, कि धरम के लोग तुम धरम का काम करो, तुम तुम्हारा इंट्रिफियर नहीं करेगा, अगर मैं तुम्हारी से ला लूँगा, तो फिर मैं किस चीज का राजा, तो यह चीज आती है, पहला तो यही कि धरम का राजनीती से लगा वकता है, यहां से, ठीक है, मतलब धीरे धीरे डेवलबनेंट की तरफ को चीज़े चल हो रही है, समाज का सुधार की तरफ को चीज़े हो रही है, ठीक है, दूसरा क्या अपका सबसे इंपोटेंट, परतिभा, वय योग्यता, परतिभार योग्यता, के आधार पर, के आधार पर अधिकारियों का चैन, के आधार पर, अधिकारियों का चैन, इसका मतलब क्या है, कि पहने जो अधिकारी नियुक्त किये जाकते थे न, वो किये जाकते थे कि भई अपने परिवार से ही, कि भई किसी ने बेट्टे को बना दिया अधिकारी, कि अपने अलग-अलग लोगों को, अपनी परिवार में से लोगों को अलग-अलग पोस्ट दे दी, बड़ी-बड़ी पोस्टे दे दी, कि भई तू इस टेट को देख ले, कि या तू या अधिकारी बन जा, अपनी भाई बती जो परिवार में से अपने रिष्टेदारों को भई बना दिया जाता था या जान पहचान वालों को जो अपने बहुत को लोज है, मतलब जो योग्य होगा, जिसके अंदर पर्तिवा होगी, जो वैल क्वालिफाइड होगा, सिर्फ वोई अधिकारी बनेगा, जिसके अंदर एबिलिटी होगी बनने की वोई बनेगा, जो की एक अच्छी चीज है, ठीक है, इसलिए इसको करांती कहा जाता है, करांती का मतलब भी क्या बदलावाना, तेजी से बदलावाना किसी चीज में, करांती गोई तो है, एक कास्त वाला तो है, बेसिक, दूसरा क्या अब धरम को भी राजनीती से लग कर दिया गया, कि धरम के इंटर फेर नहीं होगा, तीसरा परतिवा और योग्यता के अधार के अब अधिकारियों का चेन होना स्टार्ट हो गया, कि अब कोई भी ऐसे जान पैक्सान से अधिकारी नहीं आएगा, परतिवा और योग्यता के अधार के आएगा, इस दोनों इंपोटेंट है, तीसरा, और जो इसका लास्ट, जो मुझे लगता है कि खिल्जी क्रांती मे होना ज़रूरी है, वो है परसासन का सामाजिक विस्तार, यह भी बहुत इंपोटेंट फेक्ट है, देको यह फेक्ट समझोगे, तो आपकी न एक अंडेस्टेंडिंग लेवल, एक कोंसेप्ट के लिए रोंगे अंडेस्टेंडिंग आपकी इतियास में बनेगी, ठीक है, खाली रटना नहीं है, मेरे एक उदेस्टेंडिंग मनात्य पढ़ाना, परसासन का सामाजिक विस्तार, अब घबराने की ज़रुत नहीं है कि यह क्या बला है, एक एक चीज करके समझाता हूं इसको भी मैं, परसासन का सामाजिक विस्तार, इसको विस्तार का मतलब आप कैसे?, पहले क्या होता था, जो सिर्फ तुर्क लोग है, इनकी जाती क्या थी? एलवरी, एवर कुछ भी हैं, पर मूह लीक हाता है, इनका तुर्क लोग थे, तुर्क से यह थे, तो सेना में भी, परसासन में भी अधिकारी जो भन रहे हैं, यो भी कामकाज करने वाले, जित तो भारतियो मुसल्मान और मंगोल सामीड उन्हों क exercич युल नए लोग में सामील नहीं है ऐसे स्टार्ट औहीं मैं अधी कारी में तुर्क तो हैं अगर आख भारतिय मुसल्मान और मंगोलों को भी पलसासनी में या सेना में लेया जाना स्टार्ट कर दिया गया बताया थे मैंने कहा कि धरम का राजनीती से लगा हो गया पढ़तिवा योग्यता के आदार पादिगा लिए कि चैन अब जिसमें पढ़तिवा योग्यता है भारतिय मुसल्मान है या चाहे मंगोल है वो भी सामी लोगा या जरूरी नहीं कि तुर्की सामी लोगा कि तुर्कों में पढ़तिवा योग्यता होगी समझ गए जातिस के आदार पे तो सासन अलग होई चोका है धरम को भी अलग कर दिया अब पढ़तिवा योग्यता का आदार पादिवा यहां से सामाजी के विस्तार सिर्फ एक तुर्कियों तक हिसी मिती निराभ परसासन अब सब परसासन फैल रहा है उसमें भारतिय मुसल्मान भी एड़ हो रहे है ठीक है सपोज गोरो यह परसासन है ठीक है इसमें अभी क्या है सिर्फ तुर्की लोग है इतनी जगह में तुर्की लोग है यह इसमें है भारतिय मुसल्मान इसमें है चलो मंगोल इसमें है मंगोल ठीक है यह एक भारतिय मुसल्मानों का गोला यह है भारतिय मुसल्मान ठीक है यह समझे लो एक एरिया कर रखा इनका यह तुर्की पहले सिर्फ परसासन इतना था अब इसमें मंगोल बेड़ हो रहे भाड़ते मुसलमान गवाइब मैं इन्हें अगर जोड़ दू आपस में अब इसके चारों तरफ को गोला बना दू तो इससे बड़ा बन गया ना इसको अठादू थीक है इस तरह से परसासन का समाजिक विश्थार हो रहा है अलग अलग लोग भी इसमें जुट रहे हैं अब सिर्फ तुर्कों तक्सिमित न रहे के फैल रहा है परसासन इसमें बाक्ती लोग भी अधर कास्ट एलीजिक अंदर आ रहे हैं इसको खिलजी करांती मानना गया है इतियास करने खाली सिर्फ लोवर कास्ट के राजा कार्ट के अपर कास्ट के राजा का आना ही काफी नहीं है इतना हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन ले लिया कि इसके बारे में खिलजी वन्स के बारे में अब हम आगे चलते हैं जो हमारा पहला सासा कैस में इसका सलस्थापक जलालुदीन खिलजी आज की सिलास में हम जलालुदीन खिलजी को कम्पलिट कर लेंगे उसके बाद फिर हम धीरे धीरे हरवार के तरह आगे चलते हैं तो अब हम चलते हैं अपने नेक्ट टोपिक से स्ट आप 1286 में तक इतना किलियर है यहां पे राजा बन गया है ठीक है अब थोड़ा सा इससे बैक ग्राउंट पर जाते राजा बनने से पहले अब राजा बनने से पहले क्या होता है इसके साथ आपको याद है नाम बलवन ठीक है, मामलूप बंसको जो बल्वन होता है, बल्वन के टाइम में ही, ये जो जलाल उदीन खिल जी है ना, बल्वन के टाइम में ही, एक अच्छा कासा सेना नायप का पद ले लेता है दिल्ली सल्तनत में स्केंटी हो जाती है, सेना नायप के रूप में, बल्वन के समय, एक सेना नायप का इसे पद मिल चुका था, किसको किसके बात करने हैं, जलाल उदीन खिल जी गी, इतना समझ रहे होंगे अब, अब धीरे धीरे ये, जैसे बल्वन, भी तो एक नॉर्मल त सब्सक्राइब के बाद सासक आया था कैकुबाबाद जो विमान था जब हमने बल्वन के उत्राधिकारी पड़ेते ना कैकुबाबाद के टाइम पे यह टोप पहुंच जाकता है जनालुदीन मतलब अच्छा खासी पावर पोजिशन में आ जाकता है यह जो कैकुबाबाद है ना इसको दो उपाद्या देता है एक तो ये वाली और एक ये वाली ठीक है यह दो उपाद्या ही कैकुबाद के द्वारा दी जाकते है इसको ठीक है जो कैकुबाद सासक था पहली सरे जानद पदी सरेजानदार के बारे की अंग्रकशक तो इसे अपना अंग्रकशक मना रखा तो कि जलालने खिल जी को कि दूसरी कैकोब युझान की अब साईस्ताख् resistant वर्डा ने वह वह थे क्यों सब्द्धूरन नेए वर्ड अच्छा सब्द्ध का मतलब अच्छा था सब्द्ध इसको व्यवार समारी में अच्छा बता है और सी पडहें तो कहकुपबाद कर दो कहें कंदे का लड़के लडगे के मर्स को शासक बनता है यही प्तिक कि है अब इनकर खतम हो गया कि यह बसिक इंट्रोड़क्षन ऊगए कि बलवन होगाँ कि इसको बदफे काल अब देखको क्या उते है इसका पूरा नाम देखते हैं पहले धित इसका पूरा नाम है जलालुदीन फिरोज खिल्जी ठीक है फिरोज खिल्जी जब मैंने आपको पढ़ाया था मैंने फिरोज खिल्जी के नाम से बताया था आपको कि फिरोज खिल जी ने किया था, अब इसका पूरा नाम है जलाल अदिन फिरोज खिल जी, अब मैं बता तो क्या जबता है कि राजा नहीं बना था, इसका नाम सिर्फ इतना था, फिरोज खिल जी, ठीक है, जब ये सासक बनता है, अपनी लास्ट वाली उपार्दी लेता है, यह पूरा नाम आपता है इसका जलाल अद्दिन फिरोज खिल जी सासक बनने के बाद इसका पूरा नाम क्या आता है जलाल अद्दिन फिरोज खिल जी इतना के लिए यहां तक बात आती है अब इसके राजा बनने के करम में एक चीज आती है जब यह बारासन नभे में राजा बनता है कि यह खिला हो ना करते हैं एक जगह है दिल्ली के पास लिकी बास और तुअ जो और विली आपको चुपा पासा जगह है किया क्या नाय में जगे का किल खोरी बर तो दिल्ली में मैं आच ऊकी एगा किल खोरी इस जगह पे कैकुबाद का किला था कैकुबाद ने किला works वही कैकूबाद इसकी बारे मैं रपकुत कर और टिक है कैकूबाद का किला कैकूबाद ने अपने राजा ऐना था जब वह स्थम्मेशल मैं याद रखने की जरूरी है इसमें जलालने खिलजी ने दिल्ली की जनता एक ड़र से डिल्ले के पासी किल खोरी है इक के और अपना राज्योबीसेक कर आता है नी नहीं करते हैं यह वह रेख्ना खाया झालो ठीक पर शends चैर सेते हूद धी लेख्श जे पर हुआ늬्स निए किसी राजधानी भनाता है किलखोरी को देखो कितने लिघ की याद हुई से वह इसकी और किलखोरी में क्या नमबर एक किलखोरी लिए क्या कैको अबाद का किला है तीसरी यहीं पर राजधानी भनाता सश्र six happy अपनी मैं सौसब बने के टाइ्म सकी उमरं सतर वर्स थी है एक साटर वर्स की आयू में अक्छा का सा व्रद हो चुकाता है एक सौसजा के बनता एक सासक बना एक इतना किले हो गया औरूGO है यह सासक बन रहा है यहां तक चिज्ज्य के लिए रहे यह basic information तीज के बारे में ठीक है अब हम जाते हैं इस topic के बाद सासक यह बन चुका है यह के लिए रोगया आपका अब हम देखते हैं इसकी policy क्या रही सासक बनने के बाद इसकी policy क्या है आपको पता है जब बलवन के उत्रादीकाड़ी तो बहुत ही कमजोर थे मात्र चार साल में मामला खतम हो गया में लास्ट बलवन बचा था बलवन ने उसके दंड देता था लोगों को बहुत कठोर दंड दिया करता था इसके बारे में हम किलियर बात कर चुके यह चीज़ हमारी हो चुकी है पैले देखते इसका आदर्स क्या आता पिर उसकी नीती देखते है कि क्या policy रही ही इसकी बलवन के opposite policy पता है साहिस्ता खान मैंने को जबं न नियाensk भी सब्देल हुक्त हो साहिस्ता का इसलिए संस्ता खाना को पाध्य को पद्दी देगी इसलिए थी कि पॉलीशी के में दिखा GDP कुष्ताबाद आदर्स था उदार निरंकुस्तावाद यह बहुत इंपोर्टेंट है उदार निरंकुस्तावाद उदार का मतलब आपको पता ही होता है क्या लिबरल ठीक है उदार है मतलब ज्यादा कठोणनी है आदमी देखके किसी चीज को थोड़ा सा मतलब smoothly काम करता है अपने अंदर मम कुमता का भाव लेके काम करता था है निरंकुस ता वाद का मतलब हता है निरंकुस वह होता है जिसपे किसी का अंकुस ना हो निरंकुस जिसपे किसी का अंकुस ना हो मतलब जो ही जिसपे किसी का अंकुस नहीं है मतलब वो जो मरजी करे और वो को नहीं होता है राजा राजा निरमकुस होते हैं, मतलब अपना काम करेगा अपनी मर्जी से, किसी का कंट्रोल नियोगा राजा पर अपनी मर्जी का मतलब यह नहीं है, वो गलत काम करेगा, लोगों को कठोर काम करेगा, इसलिए नकाथ कि उदा निरमकुस था वाल, अल्लग कि सारी पावर तो मेरे आतमे ह चाहिए मैंने जो मरजी करूगा पर मैं उदारता के साथ करूगा यहिसखा आदरस था कि सबसे बड़ी सुप्रीम पावर में यह हूँ पर escort उसकी प्रिम्प और होके करूँगा यहिं स्थान पर किस चीज को लगता है उदारता है सफ मुनता कि भैव आतंक के अस्थान पर किस को लगता है उदारता वह से नीती कश्रां में क्याता था जो सकर्ट इसका माल के राज किया जा सकता है इसलिए उसलिए व की नणा ह ut is सही सुनूता की नीती अपनाई इसका विर्वाक तो लोग डरते थे आतन फैल रखा था जो भई हमारा बल बना जब बड़ा खत्र ना तो उसके खिलाफ जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा इसने उल्टा गिया उदार तो सही सुनूता उदार तक तो बताई जिया है सही सुनूत दूसरी नीकिती स्की ए हसथ चेफ की नीति ए भई तक छेफ का मतलब इंटरफियर नहीं करेगा लोग बस विदरह ना करे में नेर्मली जो काम कर रहे हैं जबर्दस्ति अपनी पॉलिश इन पर नहीं थोपड़ना है जैसे कर रहे हैं करने देगा प्यारे के साथ काम को इस की है सरकार काहा जता साइस ही पॉल्ए बनाना और इसके बार वी कितना अच्छी Tips अब समझी nog 12 in wonder prices जिस तरे जंतना चायेगी उस तरह में साउसन करूवा इतने इसके विचार थे जो की बहुत अच्छे जो कि आझ कल में अगर अप्लाई करें तो बहुत अच्छा काम किया जा जनता की इच्छा है मतलब जो जनता चाहेगे वो करेंगे जनता वो क्या चाहिए जनता किस चीज़ की कमी है वो चीज देंगे यह नहीं कि हम अपने इसाफ से देंगे कि नहीं हम तो यह देंगे तो दाल नीचए है दाल उसके पास है उसको रोटी की ज़रूरत है तो वह चीज दी जाए जो पूसकी जरूरत है अब इसका मानना था ज़्यवन खुष रखेंगे उसकी पूर्ती करेंगे तो जन्ता भी दरो करेंगी हमें जनतक इच्छा के साफ से चलता था एक इसका और मानना था ये जो सारा ये आदर्स नीती सासन का अदार इसने ऐसा बनाया इसके पीछे इसका एक खरण था इसका मानना था कि भारत में इसका मानना था कि भारत में सच्चे अर्थ में मतलब वास्तों में सचे अर्थ में हम इसलाम धरम के स्थापना नहीं की जा सकति है वह कि अपने इरान में कर दिया आफगानिस्थान में कर दिया और अड़ान में कर दिया यहाँ यहां पर नहीं की जा सकती क्योंकि यहां के लोग इतना इजली कनवर्ट नहीं होते थे यहां पर बार-बार मैंने बताया कि राजा हारते भलाई थे पर इतनी जल्दी हार निमानते थे वह युद में हारने के बाद करते थे कि यहीं कि युद से भागी रहे या उन्होंने कर दिया उस टाइम हार गे उसके कुछ टाइम बाद फिरी कट्थे वे फिर लड़ते थे बार-बार विरोध करते थे ठीक है इसलिए इनका मानना थे कि और क्या आप सच्छे अर्थ में नहीं आप इसलाम धर्म की स्थ सम नकर सकते इसलिए यह पूलीशी ही रखी कि मैं में अर्दस्ति इसलाम में कर लोगों को लोगों की अथ्षा है कि खिलाब जबर्दस्ति रशत्थी पात्त्या आचार करूँगा इस गोट का आधार पर इस विचार के आधार unified mindset अपना आदर्स बनाया, नीती बनाई, उस सासन को आदार बनाया, कि बात में सच्चे अर्थ में इसलाम दर्म के स्थापना करी नी जा सकती, तो खिर क्यों इतना फालती वो करना, इसलिए उदार होके हम काम करेंगे, ये सारी चिज्जे थी इसके बारे में, जो की बल बन से बिलकुल ओपोजिट थी, इसलिए इसको साइस्ता खान, यानि की सब्वय पहाज अपता था, ठीक है, अब चलते हैं इसके आगे, इसके टाइम में कुछ क्या काम हुए है, थोड़ा सा उनके तरफ पे नजर मार लगते हैं, तो अब हम देखते हैं, इसके सासन में, नीती बगार आमने देख लिए, इसने कौन-कौन से विजय अभियान किये थे हैं, कौन-कौन सी लड़ाई लड़ी थी, इसके में मातर दो अभियान हुए थे, पहला और दूसरा, पहला हुआ था, बारा सो नब्बय में रण थमबोर का भियान, जो कि इसका ऐसा फल अभियान थ मतलब इसने सफल नहीं हुआता है, ऐसा फल रण थमबोर उस टाइम में राजपुत्तो की बहुत बड़ा राज्य था, मतलब बहुत बड़े का मतलब छेतर फल में नहीं स्ट्रोंग राज्य था, उसको जीतना इतना इजी नहीं था, ठीक है, यहां पे ऐसा फल हुआता, जो रण थमबोर है वास्ता में आज के टाइम में आपको राजिस्थान में सवाई मादोपूर जिला पढ़ता है, वो जग है आज की, सवाई मादोपूर, कहा है यह आर जे मतलब राजिस्थान में, वर्तमान में जो राजिस्थान में सवाई मादोपूर जिला है ना, वह जोदपूर डिस्टिक राजिस्तान में वह पढ़ता है उस टाइम पर मंगोल आकर्मन हुआता है अब दुल्ला के कोस्चन अगता है कि किसकी नेतुरत में मंगोल आकर्मन हुआता जलालो दीन खेल टाइम पर अब दुल्ला के हो पूर मतलब इनका नेता कुन था अब दुल्ला किद्धा मंगोल हो गाल मंगोल हो गहरन मंगोलों का जो आक्रमर्ण इसके बाद क्या होता अबदुल्ला तो वापस मंगोल चला जाता है पर अबदुल्ला की जगह एक व्यत्ती था उलुग खान इनी के साथ आया हुए व्यत्ती था इसका नाम है उलुग खान उलुग खान की नेत्रथ में कुछ मंगोल भारत मी रुख जाते हैं लगभग लगब उलुग खान की नेत्रथ में लगभग-लगभग Fortnite लगबक 4,000 रुख जाते हैं जो एक जगह है कहां रुखते हैं किसी जगह हो तो घंगी है मुगल पूर के की इस एफ वह मुग्लों वाला नी मंगोल की नाम से मुगण अज को आगे में इत्याज मजल जो इतील को महें तो यहां पर मुगल पूर या फिर इसका नाम लर्फ मेंसे मंगोल पूरी यहां में लूप जाते हैं दिल्ली के पास थे वर्तमान ली में आ दिल्ली में आपने देखा ओगा नहीं भी पता होगा सर्च कर ले न मैप, मंगोल-पूरी distation भी पड़ता है मंगोल-पूरी जगह एक दिल्ली में अब तो दिल्ली पूरा सेर बढ़ा चुका है उस ताइम ही महरोली के पास था आप सर्च करना महरोली जहां कुतुम मिनार है कुतुम मिनार से मंगलपुरी की डिस्टेंस देखना कितने किलोमेटर निकल के आएगी उससे आप आइडिया लगा लोगे कि उस ट मंगलपूर से नाम बिगड़के या बदल के मंगलपूरी हो गया जो आज का मंगलपूरी जाना गरता है तो किसके नेत्रतों महां पे जो रुके तो मंगल रुके थे 4000 के करीब ठीक है जब यह रुक गए इन एक नया नाम दिया गया नव मुसल्मान यह बहुत important term यहाद रहना है कि एक तो यह question बन सकता है कि किसके नेत्रत में मंगल आकर्मन हुआ था वह था अब दुल्ला के नेत्रत में ठीक है और फिर बाकी चले गए ते किसके नेत्रत में कुछ मंगल बारत रुक गए ते लेते उलुक खान गए और फिर यही बाद में यही जो कुलूब नहां ओविखे ची पूत्री का विवा खोता है या नेकि हो अभी अपनी पूत्री का विवा हों एक तेK कि लिए रोगे हैं तक ये इसके टाइम में यह उतता है एक छोटा सा विद्रो होगा इंदका कडा मनिकपुर में वाहां तो इसको भी देख लेखते हम थोड़ा सा ये कि लिए रोगे आपको कि यहीं पर लिख लेखता हूं एक विद्रो वाता 1291 में 1291 में में एक विद्रो हुआ था कडा मनिकपुर में कहा हुआ था कडा मनिकपुर में एक जगह है कडा मनिकपुर कडा मनिकपुर आज के टाइम में जो परियागराज है न इलावाद कहते से उत्तर प्रदेश में परियागराज यह जो परियागराज का एरिया यही उस टाइ मनिकपुर ठीक है यहां का एक इक्तेदार था इक्तेदार बता ही रखा है मैंने उस एरिया का सबसे बड़ा अधिकारी जो इक्तेदार था उसका नाम था मलिक चज्जू चज्जू पहले जाने इसका नाम था मलिक चज्जू यहां के इक्तेदार यह था कौन यह था बलबन वही बलबन जो मामुण रुक्वन्स काता बलबन का बतीजा, बलबन का बतीजा कौन था? भ Previously on January 1. अब या थोड़े उसका सारी परिवार्गौुन खतम करेंगा इसका बतीजाता मलिक чув यू इस टाइम पर कर देटे है यू विद्रो कर देटा है किया विद्रोगर देटा है isn't your फेधिया हिवा हुदार है परिस का मतले फिलिक chapterogen bald-run whitley नुंद्रो मत करना वस ब 지सेब करो जो शाह आपके same से काम करूए पर यह विद्रो कर देता है लालच में आगे यह भी सोचता है कि इलावा आप तो बहुत दूर मैं तो विद्रो कर देता हूं इंडीपेंडनेंट रहुँंगा होई लालच तो जलालुदीन खिल जी, अलाउदीन खिल जी आ दे न, तो अलाउदीन खिल जी को बेजता है, किसको बेजता है, अलाउदीन खिल जी को बेजता है, ये विद्रो दबाने के लिए, अब एक बात सिद्धिसी ये जान लो, अलाउदीन खिल जी जो है, जलालुदीन का बतीज अंग का देpe months at its इनके यहां पर बॉजताह एक हैसे चाचा तवर में साधिया हों जातीकित अनुर्ट तुरर हनुद अपर होन ना अपर है कि तंटर वी जातीड मुझा बतिज्जाई दमार जी था तव चाचा के भाई वहन थे उनमें साधियों रखिती इनके हापे जो हो जाती है तो यह अलाउदिन खिलजी को बेजता है कि भाई तू जा और इस विद्रों को रोक दबा के आ ठीक है तो अलाउदिन खिलजी जाता कहा है मलिक चज्जु के पास तो इनके बीच लड़ाई होती है मलिक चज्जु वरसेज अलाउदिन खिलजी अलाउदिन खिलजी आपको पता ही है कितना खतरना था नहीं भी पता है तो इससे समझ लोग जो आगे राजा बने रहा है नहीं कि स्ट्रोंग तो होगा इसमें मलिक चज्जु जाता है हार अ गिरफ्तार कर लिया जटता है तो फिर जो जलालुदीन खिलजी अलाउदिन खिलजी को इस कड़ा मनिकपूर का इक्तेदार मना देखता है अब मैं तुझे बना देखता हूं यहां का इक्तेदार क्योंकि तुमेरी फैमली से भी है और मुझे तेरे पर विश्वास है तो एक चीज और बता देता हूं मैं हाँ चलो यही से करते हैं बाद भी बता दूँगा अलाउदिन खिलजी है कड़ा मनिकपूर का एक्तेदार मन गया है मलीक छज्यू का पराजीत करके तो एक बार क्या उतता है यही अलाउदिन खिलजी कौन मैं सोट में लिखे रहा हूं अ लख्यृत की तरफ जाता है ऑल Qatar चम्सिन भारत में एक जगए है गतलब उस दमें की जिसे का सता थैंद देवगीरी एक सैर एक राइव राज्ट राजा था जिसका नाम था राज़ा राम चंद्र राइड ठीक है क्या था देवगीरी का कोई राजा होगा ठीक है देवगीरी का राजा था आँ यादव बंस का रामचंद्र राइस का नाम था यह क्या करता है अलावदीन खिल जी राजा निमाना है यहां के राजा को थे यादव बंस के रामचंद्र राइस को रामचंद्र राइए पराजित किस से अलावदीन खिल जी से तो रामचंदर राय को हराता है और उसके बदले में कहता है अलाउधिन खिल जी को बहुत सारा इनासे देवगिरी से बहुत सारा पैसा प्राप मिलता है सोन नाचांदी और धन काफी मात्रों में मिलता है जिसे लेके फिर राजा रामचंदर राय को छोड़ देता है कि चलो तुम राज कर लो मुझे धन संपत्ति देदो तुम्हारे पाज इतनी भी है तो लेकर फिरे वापस कड़ा मनिकपूर में आ जाता है इतनी कानी समझी में फिर बताता हूं आगे उटता है क्या है तो इसको थोड़ा सा समझ लेगते है क्या है देवगिरी का राजा का है राम चंदर राए ठीक है याद रहेगा किस वन से यह यारा enables 1 से तो लड़ाई होते है किसके बीclis राम चंदर राएवर से अलावदीन खिंजी जोट्में लिखराओं में अलावदीन खिंजी ठीक है अलावदीन खिंज जिसमें बार-ention बार बही जा आपको उतता है राम चंदर रहा हार जता है तो फिर हार नेवा लावदीन के राम चंदर्यां करता है कि भई मुझे खूब सारा धंसम पत्ती दो सोना चांदी जो भी तुम्हारे पास है तो मैं आपको तुम्हारा राज्ये वापस ले लोगा तो रामचदाह सुचते हैं भई राज्ये तो मिल रहा है धंसम पत्ति दो फिर कठा कर लूगा जिन्दा रहुगा तो यह मेर हाँ करण निंसे काणी में पहला फैक्ट आपके पास यह कहानी जो यही पर कर दिया मेंने अलाव दिन खिल जी पहला वेक्ति था दिल्ली सल्तनत का पहला वेक्ति दिवाइड करता है अपने बोल में पड़ाओगा विंध्या पर्वत पार करके पार कर के दक्सीन में अभियान करता है पार करके दक्सीन में अभियान करता है दक्सीन में अभियान करता है अब इसके बाद बहुत सारे सासक गई दक्सीन में करने दक्सीन भारत को भी जीतने पर अभी तक हमने जीतना पड़ाया ना उसमें दिल्ली सल्तनत का पहला व्यक्ति था अब यह सासक भी नहीं आई सासक भी कहलो या पहला व्यक्ती कहलो को खी सासक बनने के बाद भी दक्सीन का भ्यान करेगा तो पहला व्यक्ती ही था देखा पहला कोंद, किसके विरुद हहा था या वियान रामचंद्र राय के विरुद दो रामचंद्र राय किस वंस का था या दवंस का चोत्या कोश्चन ये जो दक्सिन में जो भ्यान किया तो किस जगए की आता देवगीरी में पांचवा कोश्चन देवगीरी के वर्तवान पैचान किया है और अंगाबाद महराश्ट में पांच कोस्चन यही से बन दे हैं डारे कि पहला दक्सिन भारत का भ्यान करने वाला वैक्टी कौन था दिल्ली सल्टनत का पहला बाद के कितने गए हो लाउदिन खिल जी इसने दक्सिन भारत में किस राजे के विरुद भ्यान किया था रामचंदर राय की रामचंदर राय किस वंस का था या दवंस का और कहां का राजा था देवगीरी का देवगीरी के वर्थमार पैचान किया है और अंगाबाद महराश्ट कि कोष्चन गुमा फिरा के कैसे ही पूछले आपके आपका जो क्राइटेरिया बन गया न नोलिज आपकी नोलिज से बहरी नहीं जाएगा आपको से छुटेगा गया तेक सी पाँच कोष्चन के लिए यहाँ पे किलिए अब कहानी को बढ़ाते हैं थोड़ा सा आगे मैंने बताया खूब धन संपत्ति लेकर सुनना चांदी लेकर को आगे अलाओदिन खिल जी वापस कड़ा मनिकपूर जलालुदीन को जब पता चलता है कि बहुत सारा धन संपत्ति लेकर आया है तो जलालुदीन खिल जी पहले सोचते है कि ये कड़ा मैं क्यों गया है भई राजा को ओना है जलालुदीन खिल जी तरीका ये था कि सारी संपत्ति जीतने के बाद धन संपत्ति लेकर इसको दिल ली जाना चाहिए था राजा के पास कि देखो भाई राजा मैं यelles जीत के लाया क्या दिकार तो राजा कई धिकार हो णे कि भी इस जीतully आए उंप अब मुझे देना चीजिए पर यह इत्ता में क्यों के ओगा में मैरे पास क्यों यह आ जलाल लुदी भेगा को थोड़ा अजीव लगती है वाद की मेरे तो जलालोग दीन क्या बोलते हैं उसको चित्थी विजवाता है या किसी अपने दूत को बेजता है वदल मैसीज पहुंचवाता है नूर्मल यह समझो कि अलाउदिन खिलजी पार मेसेज आता है कि आप मेरे से मिलने क्यों नहीं आए पहले पर कहते हैं कि तरीके में तुमने बहुत अच्छा काम किया है उसके लिए आपको मुभारत बात एक राज्य को ऐसे जीत के लाए हो कि आप राज्य को जीतने के बाद मेरे पास क्यों नहीं आए आपको मेरे से मिलना आना चाहिए था तो अलाउदिन खिलजी क्यों नहीं आया मिलने अलाउदिन खिलजी को ज हाँ से इसके मन में लाला चा जा जाता है यह महतू कामसि हो जाता है यह सोचता है यही कुषे माइड जैसे को ने जनालों दिन खिल जीए तो मेरे पास कितनी दंसंपत्ति होगी और मैं फिर कितने राजा उकल जीच सकता हूं अब तो मैंने इसको जीद दिए मुझे राजा को देना पड़ेगा यह फिर जम मैं राजा होंगा मैं किसी भी आप आप बहुत बड़े राजा हो एक लिए राजा है कि तो यह ब्जी बहुत बड़े में लगने देने ज Southís मेरे से उम्र में बहुत बड़े हो, आप बहुत माहन हो, दिमाग से खेल लाए, कि आप बहुत माहन हो, मुझे आपसे मिलते विए डर लग रहा था, कि मैं आपसे डरता हूँ, मैं तो इसलिए नहीं आपसे मिला, तो जब ये बात जरालो दीन फील जी को पता चलती है, कि या तो जलाल अदिन खिल जी को माइंड गेम में ले लिए ठीक है साइकोलोजी चेंज कर दी कि मैं आपसे डरा हुआ हूँ इसलिए नहीं आ रहा तो यह बेधडक होके इसका प्लान नहीं समझ पकता है तो बेधडक होके जलाल अदिन खिल जी मिलने जाता है कहां कड़ा मुनिक अपने इरियम बुलाया है कड़ा मनिक पूर में मिलते है कौन-कौन अलावदीन खिल जी पलस जलाल अदिन खिल जी तो जब यह मिलने जाता है जलाल अदिन खिल जी अलावदीन खिल जी से तो अपने दरबार में बुला के अलावदीन खिल जी धोके से जलाल अदिन खिल जी की हत्या कर देता है जलालुदीन खिल जी की कर देता है हत्या कौन अलाउदीन खिल जी जीत गया आप यानिक एक तरह से तो कब होती है सारी घटनाएं ये घटनाएं हो रही है 1296 में क्या पढ़ाता 1296 में तक इसका सासन है इसकी अत्या करके अलाउदीन खिल जी जोलाई 1296 में ही अपने आपको राजा गोसित कर देता है कि अब मैं हूं राजा अब समझो खेल अगर इसके दिमाग में पैसा देखके लाला चाहा चुका था कि जलालुदीन खिल जी को मार के मैं राजा बन जाता हूं दिल्ली इसलिए नहीं गया दिल्ली में जलालुदीन खिल जी का बाकी पदिवार था जलाल अदिन खिल जी के अपने भी होते ना अपने अपने लोग थे दोस्त बहुत को लोज विश्वसनिय जो इस पर जिन पर ट्रस्ट करता था जो इनके लिए कुछ भी कर सकते थे कि मैं अगर वहाँ पर कुछ करूँगा मैं फेल हो सकता हूँ मैं मारा भी जा सकता हूँ इसलिए इसको अपने एरिया में बुलाता है अपने विश्वसनिय के बीच मारता है इसको और बुलाता भी कैसे है अगर यह एक तमी बैठ जाता ख़बर पहुंचवाई कहानी को समझ खबर पहुंचवाई कि तुम मेरे से मिलने क्यों यह एक इसने जलाल अगर यह कह देता कि मैं तुमसे नहीं मिलना चाहता हूं मुझे नहीं तुमसे मिलने एक तरस विद्रो कर देता तो जलाल अगर जो प्रोब्लम कर सकती थी इसने खिलना माइंड गेम क्योंकि इसे डरता हूं मुझे आपसे डर लगता है जैसे कहते हैं घर में बड़ों से डर लगता है ऐसे माइंड गेम खेलता है मैं तो इसलिए डर के नहीं आया आपसे मिलने तो इसके दिमाग में जो वैम थे भी दूर हो जाते है मेरा बतिज जाया बच्छा है डर रहा है ये mind game continuity हेलता है कौन अलावदिन खिल जी इतना खतरनाक था अलावदिन खिल जी तो आज का topic हमारे APM करते end तो हमारा हाज हो गया है जलालवदिन खिल जी अब जो हमारे अगली वीडियो होगी वो अलावदिन खिल जी पे ले करके होगी जो लगबग लगबग दो वीडियो में पूरा होगा पहले में अलावदिन खिल जी का basic introduction और उसके राजनिती का वियान दूसरे में इसकी कुछ policy थी क्योंकि बहुत important सासग है पूरे दिल दिल जी सलतनत का इसके बारे मैं पढ़ेंगे अच्छे से अगली दो वीडियो में लावदिन खिल जी हो जाएगा पूरा दो वीडियो में और एक वीडियो में इसके बाद के सारी तो अगली तीन वीडियो में हमारा एक खतम हो जाएगा खिल जीवन्स तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी अगर कोई भी फीड़ बैक है हमेशा की तरह आपके लिए कमेंट बोक्स ओपन है तो अच्छे से पढ़िए अपना ध्यान रखिए ठ ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक के लिए